आज हम बात करेंगे Shark tank India के बारे में। Shark tank India अब एक बहुत ही जाना पहचाना और पॉपुलर शो हो गया है इंडिया में भी। जो ओरिजिनल शो है Shark tank USA, वो पंद्रह साल से चल रहा है और अब तो Shark tank India को भी तीन साल हो गए। हर सीजन कुछ नया रहा है। पहले सीजन में धमाका पैकेज थे अश्नीर, जिन्होंने एक से एक हार्ड सवाल पूछे और कई बार एंटरप्रेन्योर्स की बेइज्जती तक कर दी। और उस सीजन में कुछ एक मसाले का काम करते थे अश्नीर ग्रोवर। सीजन टू में हमने अमित गुप्ता को देखा और इस सीजन में मसाला थोड़ा कम था और थोड़े डील्स भी एवरेज एवरेज थी, बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग सीजन नहीं रहा। बट Shark Tank ने एक चीज़ बड़ी अच्छी कर दी, घर घर एंटरप्रेन्योरशिप, बिजनेस, जिंदगी में कुछ करने की जज्बा लोगों में जगाया। कई लोग जो अपने बिजनेसेस में ध्यान नहीं दे रहे थे वो भी जाग गए। और उसके बाद आया सीजन थ्री जो करंट सीजन है और थर्टी सेवन एपिसोड्स तक आ चुके हैं। इस सीजन में कई बेहतरीन गेस्ट शार्क्स आए हैं। दीपेंद्र गोयल आए हैं, अजहर इकबाल, रितेश अग्रवाल, रोनी स्क्रूवाला, राधिका, बहुत अच्छे जजेस के साथ सीजन थ्री आया। मुझे सीजन थ्री में सबसे अच्छी बात क्या लगी पता है? इस बार बेइज्जती करना इंपॉर्टेंट नहीं था, इस बार प्यार से सब बात कर रहे थे। और Shark Tank India actually Hindustan के हर तबके को जी रहा था। अजहर और रितेश की हिंदी और उनके बात करने का तरीका बड़ा ज़मीन से जुड़ा हुआ था, इसीलिए इसका मज़ा भी अलग था। फॉर्मेट बहुत अच्छा है क्योंकि ट्राइड एंड टेस्टेड फॉर्मेट है। जजेस अच्छे हैं, अपने हिसाब से इंडिया में नामी जामी हस्ती हैं, इनको भी मौका मिल रहा है दुनिया को दिखाने का कि इन्होंने अपने बिजनेसेस कैसे खड़े किए और इन्होंने अपना नाम कैसे कमाया। साथ ही साथ दुनिया में हिंदुस्तान की जुगाड़ और एंटरप्रेन्योरशिप देखने को मिल रही है कि कम पैसों में कैसे लोगों ने नायाब बिजनेसेस खड़े किए। तो Shark Tank India की सबसे बड़ी यूएसपी क्या लगी आपको? Shark Tank India की यूएसपी है कि यहाँ लोग कितने सिंपल आइडियाज से अपने बिजनेसेस खड़े कर रहे हैं, कितने छोटे शहरों से एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं, वो है Shark Tank India की सबसे बड़ी जान। अब डील्स के बारे में बात करते हैं। सीजन थ्री में एक परसेंट, आधा परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट ऐसी डील्स चल रही हैं। पाँच छः परसेंट बहुत बड़ी बात हो रही है। ये एक यूनिक फैक्टर लग रहा है मेरे को Shark Tank India का। आज भी Shark Tank US में पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट की भी डील्स हो रही हैं जब कोई नया स्टार्टअप आ रहा है। markcuban को देखिए, markcuban जब भी डील करते हैं तो हमेशा एक ऐसे स्टार्टअप में घुसने की कोशिश करते हैं जहां उनको लगता है वो वैल्यू ऐड कर सकते हैं, और वो जब पीछे पड़ जाते हैं तो वो डील जीत के रहते हैं। Shark Tank India में एक ऐसे शार्क की कमी है यार, जिसको एक बार दिमाग में अड़ गया कि मुझे ये लेना है तो ये लेना है। अमन ट्राई करते हैं कभी-कभी, कभी-कभी पीयूष भी ट्राई करते हैं, बट वो जज्बा, वो करिश्मा नहीं मिलता मेरे को। मैं बहुत फ्रैंकली बात कर रहा हूँ।
नमिता की पर्सनालिटी बहुत निखर के आती है, वो जैसी हैं वो वैसी पोर्ट्रे होती हैं और विनीता अपने क्वेश्चंस बड़े अच्छे पूछती हैं, बहुत लॉजिकल क्वेश्चंस पे आती हैं। अनुपम ट्राई करते हैं कि वो मिस्टर वंडरफुल बने इंडिया के Shark tank का। अगर आपने असली Shark tank नहीं देखा है तो शायद आपको इसका रेफरेंस नहीं पता चलेगा। वेल, जो कम बालों वाले इंसान बीचों बीच असली Shark tank में बैठते हैं वो है मिस्टर वंडरफुल। तो इस Shark tank India को आप क्यों देखें? इसलिए देखें और अपने बच्चों को ज़रूर दिखाएं, जिससे कि उनको बेसिक्स ऑफ business पता चले, वैल्यूएशन क्या होता है, कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट क्या होती है और मार्केटिंग कैसे होती है। अब बात करते हैं Shark tank India के सबसे बेकार एडिशन की, host. इनके कारण पूरा ही पूरा शो डूबा हुआ फील करता है। मैं बात कुछ ढक के नहीं बोलूंगा, राहुल दुआ इस शो की सबसे कमजोर कड़ी हैं और सबसे बेकार host हैं आज तक की हिस्ट्री में। नेक्स्ट बात करते हैं ये स्टूपिड एको चेंज मेकर्स के और पोकरबाजी के इंटरवल्स हर पिच के बाद। जब असली शो को इनकी जरूरत नहीं पड़ी तो इस वाले को क्यों जरूरत पड़ रही है? ये पूरा मजा किरकिरा कर देते हैं शो का। इसको हाईली अवॉइड करना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। अब बात करते हैं दी ओजीज की, the original Shark Tank, Robert, Barbara, Daymond, Kevin and मेरे favourite the one and only Mark Cuban. ये है the OGs of Shark Tank. इनमें और भी बहुत सारे शार्क्स आए। पिछले पंद्रह साल से मेन स्टार कास्ट में यही लोग रहे हैं। इनकी स्टाइल्स बहुत क्लियर हैं। मार्क क्यूबन को जब कुछ पसंद आ गया तो वो लेके रहेंगे। केविन ओलेरी ने शुरू किया था रॉयल्टी डील। रॉयल्टी का मतलब जब एक इन्वेस्टर सेल्स का कुछ पोर्शन हर आर्टिकल पे लेता है जब तक कि उसके पैसे एक गुना, दो गुना, तीन गुना रिकवर ना हो। इस तरह से लोगों को ये सब चीज़ें पता चली कि एक्चुअली में ये होता क्या है, रॉयल्टी क्या होती है, प्रेफरेंशियल शेयर क्या होता है, एडवाइजरी शेयर क्या होता है, डेट कैसे कैलकुलेट करते हैं, इक्विटी कितनी इंपॉर्टेंट है, C M one, C M two क्या होता है, जो मेरे लिए भी बहुत नया था जब मैंने पहली बार इनको डिस्कस करते हुए सुना था। और साथ ही साथ सबसे बड़ा फैक्टर, जब एक business के बारे में सोचो, जब एक आइडिया के बारे में सोचो, तो आइडिया से सबसे बड़ी बात होती है एग्जीक्यूशन। आइडिया तो हर घर ही में है, एग्जीक्यूट कौन कर सकता है? और आप बहुत टैलेंटेड हैं, आप बहुत ईमानदार हैं, बहुत मेहनती हैं, लेकिन आप अकेले हमेशा काफ़ी नहीं हैं। तो आपको किस साथी की ज़रूरत है? को फाउंडर की ज़रूरत है जो आपको इस जर्नी में मदद करे। बहुत बड़ा फैक्टर है as a founder, as a leader, ये एडमिट करना कि ये काम मेरे से नहीं होगा, इसके लिए मुझे मदद चाहिए।
अपने नंबर्स, अपने फाइनेंशियल नंबर्स हर आदमी को मुट्ठी पे होने चाहिए, क्योंकि अगर आपको आपके नंबर्स नहीं पता हैं तो आप ना इन्वेस्टर्स को और ना ही अपने बिजनेस को जस्टिफाई कर पाओगे आप ये क्यों कर रहे हो। बहुत लोगों ने मुझे कहा है कौन सा शो बेटर है। वेल, मैं बहुत बायस्ड हूँ। ओरिजिनल Shark Tank का तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है, बट मैं ये ज़रूर कहूँगा कि इंडियन वर्जन बुरा नहीं है अगर उसके host को निकाल दिया जाए और ये स्टूपिड एड्स को बंद कर दिया जाए तो दोनों शो बहुत हद तक कंपेरेबल मानेंगे। लैंडस्केप बहुत अलग है। ओरिजिनल Shark Tank का सेट ले लीजिए, इन्वेस्टमेंट टर्म्स ले लीजिए, वॉल्यूम ले लीजिए, वो बहुत लार्ज स्केल है। उसको पंद्रह साल लग गए हैं यहाँ तक पहुँचने में। इंडियन Shark Tank भी पंद्रह साल में बहुत आगे जाएगा, मुझे पूरा भरोसा है। लेकिन हमें उसको इंडियनाइज नहीं करना है, लेकिन डाइल्यूट नहीं करना है। मैं इसी बात पे अड़ा रहूँगा कि हमें शो को डाइल्यूट नहीं करना है। तो इसीलिए मैं कहूँगा Shark Tank is very important हमारी कंट्री के लिए, हमारे एंटरप्रेन्योर्स के लिए। As a brand it's very important. हर इंडियन को अपने टाइम लेकर ये शो देखना चाहिए, क्योंकि क्या पता नेक्स्ट बिलियन डॉलर आइडिया आपके ही दिमाग में हो और आपने इसके बारे में सोचा ना हो। फिर मिलेंगे, टेक केयर। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.